हेलो गाइज इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ शाओमी का MI series का MI 10 जिहां दोस्तो MI 10 जो की इंडिया पर लॉंच होने जा रहा है तो दोस्तो इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ यह जो MI 10 है वो इंडिया पर कब लॉंच होगा और इसमें आप लोग को क्या specification देखने को मिलेगा इसमें आप मोग क्या pricing देखने को मिलेगा इंड्या पर तो दोस्तों यही सब मैं आप तो दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोग ने भी मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं गया तो प्लीज चैनल को जरू सस्क्राइब करो लाइक करो कोमेंट करो और श्यार करो और जितना से जितना होसे का चैनल को श्यार करो तो दोस्तो चले वीडियो को शुरू कर यह वह इंडिया पर कब लांच ओब तो दोस्तों इने पॉने आप द हो नने नोट रहेकर दोस्तों फोने में आप लोग को स्पेसिफ़िक्रीशन देखने को मिलेगा पहले बातरे डिस्प्ले के बारे में जो आप लोग को इसमें आप लोग को 89.8% स्किन तू बोडी रेशियो के साथ देखने को मिलेगा और इसका जो रिजोलीशन है वो है 1080 इंट तू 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 पिक्सल जो की नाइन पॉइन फाइव इस्टू नाइन रेशियो थियाने एटीजिक्स पीपी डेंसीटि के साथ देखने को मिलेगा और एक चीज इसमें आप लोगो 90 हर्च का रिफ्रेश्ट एट देखने को मिलेगा तो दोस्तो यह फॉन काफी फॉर्स्ट होने वाला है तो काफी तो दोस्तो आप बात करतें प्रोटेक्शन के बारे में इसमें आप लोगो को कॉर्णिंग गोरिला ग्लास 5 के साथ आप लोगो इसमें देखने को मिलेगा प्रोटेक्शन और आप बात करतें ओपरेटिंग सिस्टेम इसमें आप लोगो Android 10 MIUI 11 देखने को मिलेगा तो दोस् का वाइड केमरा यह दो सेगंड के मेरा है वह है 13 MP का अल्ट्रा वाइट केमरा और जो फॉर्ट के मेरा है वह है 2 MP का डेप्ध केमरा तो दोस्तों यह काफी अच्छा बात है और इस है जो क्वाट के मेरा में आप को जो features मिलेगा वह है dual LED dual tone flashlight HDR और panorama देखने को मिलेगा और इसका जो selfie है वह है 20 MP का white camera सही है 20 MP selfie अच्छा ही है और इस अप लोग को देखने को मिलेगा flashlight और इसमें आप लोग को HDR भी देखने को मिलेगा selfie पर तो दोस्तों आप बात करते हैं इसमें आप आप लोगो USB Type-C 2.0 Type-C 1.0 reversible connector USB देखने को मिलेगा sensor आप लोगो इसमें fingerprint भी देखने को मिलेगा तो यह काफी एक अच्छा features देता है आप लोगो USB fingerprint सभी दे रहा है आप लोगो काफी अच्छी बात है जो की एक first charging support है आप लोगो इस फोन में first charging मिलेगा वह 30 watt का first charger देखने को मिलेगा इस फोन में यहां दोस्तों बात करते हैं मैं अपलोगो क्या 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 का यह को मिलेगा इस फोन में then he जेखने को मिले और जो सेगेंड कलर में यह पोन आप लोग को देखने को मिलेगा तो दोस्तों आप बात करते हैं इसमें आप लोग को सायद से यह तो पता नहीं कितना सांफ होगा तो दो वेरियन्ट यह confirm हो चुका है कि यह दो वेरियन्ट इंद आपने लाँच हो सकता है तो दोस्तों पहला जो वेरियन्ट वह है 8GB और उसके साथ आप लोग को 128 और 256GB देखने को मिलेगा 128 और 256 देखने को मिलेगा है तो आप बात करते हैं सिसे का इसाहर की तो दोस्तों पहला जो बात करते हैं पहला से हैं MR प्राइजिंग है 469.99 डोला जो कि इंडिया के करेंशी के साथ अबर्ट करोगे तो उसका प्राइजिंग आ रहा है कुछ 48,000 ऐसा है रहने माला है तो दोस्तों यह फॉन काफी फीचर्स दे रहा है हम लोग को काफी मतलब काफी अच्छा फीचर्स मिलेगा कि इसमें आप लोग को गेम भी काफी अच्छा खेल चाहिए क्योंकि इसमें आप लोग को क्वाल के तरफ से स्ने बेगन 865 का प्रोसे प्रूस देखने को मिले का अच्छा बात है यह तो दोस्तों आप लोग को मेरे कोमें सब्सक्राइब जरूर बताना जो ऑ्म आइश्यूमी का उन लोग के लिए तो आप लोग जरू बताना कि आप लोग इस फोन के लिए इंट्रेस्ट हो या नहीं हो और क्या उपिनियन आ आपका इस फोन के लिए तो यह क्या वर्थ ही है जो यह जो फोन है क्या वर्थ है तो दोस्तों आप लोग मेरे कोमेंट से हमें जरूर बताना तो जो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो लाइक करो कोमेंट करो और जितना से जितना हो से मेरे चैनल को शेयर तो दोस्तों आज के लिए नाएक मिलते हैं कल और एक वीडियो के साथ तकते के लिए बाई